बात 29 मई 2022 की है यानि आज से एक्जेक्ट एक साल पहले शाम के साड़े चार बजे सिद्धू मूसे वाला अपने घर से निकल के थार में बैठे मैप को ध्यान से समझो सिद्धू मूसे वाला इस वक्त अपने गाउं मूसा में थे और यहां से 61 किलोमेटर दूर उनको अपनी सिद्धू मूसे वाला के करोडो फैंस की जिंदगी ने एक नया मोड लिया कुछ इस तरीके से कोरोला ओल्टिस कार सिद्धू की थार का पीछा कर रही थी और उसके पीछे बुलेरो भी आ रही थी कोरोला ने थार का रास्ता ब्लॉक किया और बुलेरो वालों ने सिद्धू की थार के टायर में गोली मार दी ताकि वो कोरोला को उड़ा के भागना पाए इस मैंसे तीन बंदे बंदूगों के साथ निकलते हैं और साथ ही बुलेरो मैंसे भी तीन बंदे बंदूगों के साथ निकलते हैं और सिद्धू मुसे वाला पर धड़ादर 30 गोलियां बरसा देते हैं पर सवाल सिर्फ एक है सिद्धू मुसे वाला ही क्यों और सिंगर्स भी तो हैं उनके बापको तो ये दिन नहीं देखना पड़ा कि अपने बेटे की मूचों को ताफ दिया जाए इस हालत में अलाकि सिखों में कल्चर भी है लेकिन बेटे की बॉडी को दूले से सजाया क्यों परमीश वर्मा को अपरेल 2018 में मोहाली में गोली मारी और आखिर क्यों गिप्पी ग्रिवाला और मनकीरत अलग को जान से मारने की धमकी मिली हुई है देखो सिद्दू मुसेवाला हत्याकांड मामले में पुलिस का ये मानना है कि सिद्दू के साथ जो कुछ हुआ वो बस एक इंसान की वज़े से हुआ और वो इंसान है ये विक्की मिड़्ु खेडा असल में यह 33 साल का विक्रमजीत सिंग और विक्की मिड़्ु खेडा अकाली दल के युथ विंग का लीडर था और सीनियर अकाली दल लीडर सुख्बीर सिंग बादल का बहुत करीबी था एक बात आपको clear होनी चाहिए कि मिड्डू खेडा कोई सरनेम नहीं है बलकि पंजाब के मुक्त सर जिले में एक गाउं है Actually पंजाब हर्याणा में बहुत common है famous होने के बाद अपने गाउं के नाम को सरनेम के रूप में use करना जिसे सिद्दू मुसे वाला का असली नाम था शुबदीव सिद्दू लेकिन मैप में दिखाऊं तो वो हर्याणा से लगते हुए पंजाब के समंसा डिस्ट्रिक्ट के मुसा गाउं का रहने वाला था इसलिए सिद्दू मुसे वाला एनिवेज, साथ अकस 2021 को विक्की मिड्डु खेडा के ऊपर 20 गोलियां चलाई गई और गोलियां मार कर उसकी हत्या कर दी अब दिक्कत ये होई कि विक्की मिड्डु खेडा फेमस गैंस्टर लॉरेंस विश्णोई का एकदम करीबी था या यू कळो कि भाई की तरह था विक्की को मार दिया ना उसके बाद शुरू हुई है ये विक्की को मारने वाली कहानी कुछ यूं है कि विक्की मिड्डु खेडा के शूटर्स को जब पुलिस ने अरेस्ट किया तो उनमें से एक शूटर ने शगनप्रीत का नाम ले दिया, कि शगनप्रीत ने हमारी विक्की को मरवाने में मदद की थी, फिर मीडिया और पुलिस वालों ने ये बोला कि शगनप्रीत मूसे वाला का मैनेजर था, इसलिए मूसे वाला भी कहीं न कहीं इस कांड से जुड़ा हुआ है, लेकिन टेक्निकली ये सही नहीं है, शगनप्रीत असल में काफी पंजाबी सिंगर्स का कॉमन मैनेजर था, और सिद्धू मूसे वाला के एक दो शोज उसने अरेंज करवाय थे, लेकिन ये बात सच है कि शगनप्रीत मूसे वाला का नोन तो था, अब शगनप्रीत का नाम सामने आने के बाद पुलिस उसको पकड़ती, उससे पहले ही वो कथित तोर पर आस्ट्रेलिया भाग निकला, और लॉरेंस विश्णोई गैंका ये मानना था, कि सिद्दू मूसे वाला का शगनप्रीत को आस्ट्रेलिया भिजवाने में हाथ था, इसलिए ही सिद्दू पर ये छे शूटर्स धड़ादर गोलियां चला रहे हैं, इस समय सिद्दू के पास एक पिस्टल थी, जिसमें सिर्फ दो गोलियां थी, जो सिद्दू ने बैक फायर भी किये थे, आपको ये भी पता होना चाहिए कि सिद्दू के साथ इस समय गाड़ी में दो लोग और थे, उनका कजन गुर्पीत सिंग और पडौसी गुर्विंदर सिंग, गुर्पी को ड्राइवर सीट पर बैटा था और गुर्विंदर पीछे वाली सीट पर बैटा था, और इनके भी जांग और हातों में गोली लगी थी और ये भी इंजर्ड हुए थे, टोटल 30 गोलियां चलाई गई थी, जिसमें से 19 गोलियां मुसे वाला को लगी, उसके बाद सिद्दू को हॉस्पिटल ले जाने के लिए एक रहा चलती दूसरी गाड़ी की मदद ली, लेकिन हॉस्पिटल पहुँचने पर सिद्दू को ब्रॉट डेट भोसित किया गया, पोस्ट माटम रिपोर्ट्स ने बताया कि सिद्दू मुसे वाला ने गोलियां लगने के बाद 15 मिनट के अंदर-अंदर फ्रांट त्याग दिये थे, शौकिंग बाद ये थी कि शूट आउट के जस्ट बाद ही, लौरेंस बिशनोई के राईट एंड गोल्डी ब्रार ने ये पोस्ट डाली और लौरेंस बिशनोई के भांजे सचीन बिशनोई ने निज चनल वालों को कॉल किया, इस वीडियो में मैंने बहुत डिटेल में बताया है कि लॉरेंस विश्णोई सच में इतना खतरना क्यूं है जरूर देखना दोनों ने डिरेक्ली बहुत प्राउड फील करते हुए सिद्धू मूसेवाला की हत्या की जिम्मेदारी ली फेस्बुक पोस्ट ने गोल्डी ब्रार ने बताया कि विक्की के कतल में सिद्धू मूसेवाला का हाथ है ये जानते हुए भी पुलिस ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया इसलिए हमने एक्शन लिया और सचिन बिश्णोई ने निउस वालों को कॉल करके बोला कि उसी ने हमारे भाई विक्की भाई जो थे हमारे उनका मट्र करवाया था विक्की मिद्दू गेडा इतने भी अंजी अंजी चूंकि ये एतना बड़ा नेशनल लेवल का मुद्दा था तो पुलिस को तो एक्शन लेना ही था इसलिए 6 मैंसे सिद्धू मुसे वाला के 3 शूटर्स को तो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने अरेस्ट कर लिया था ये 3 थे प्रियेवरत फौजी, कशिस और अंकित सेडसा और जो 3 भाग गए थे उनमेंसे 2 का पुलिस ने एंकाउंटर कर दिया था एंकाउंटर जिनका हुआ वो दो थे, जगरूब सिंग रूपा और मनप्रीत सिंग ये एंकाउंटर 4 घंटे चला था, जिसमें 3 पुलिस वाले भी घायल हुए थे और स्पॉट से AK-47 भी रिकवर की गई थी और फाइनली लास्ट वाला जो था, दीपक मुंडी इसको 10 सितंबर 2022 को पुलिस ने नेपाल बॉडर से धर्दा बोचा इन शॉट 6 के 6 शूटर्स पर पुलिस का एक्शन हो चुका था जो बुलेरो इस्तमाल की गई थी, ये लीग्डी CCTV फुटेज बताती है जिसमें सब अपने दौनों हातों में बंदू के दिखा रहे थे और अपने आपको स्टट साबित करने की कोशिस कर रहे थे उसके बाद मंसा से 13 किलोमीटर दूर इस बुलेरो को इन लोगों ने अबेंडन कर दिया और भाग गए जब पुलिस को वो बुलेरो मिली तो चानबीन करने पर पुलिस को फतेहा बाद के एक पेट्रॉल पंप की रिसीट मिली पेट्रॉल पंपर जाकर पुलिस ने CCTV फुटेज चेक किया तो पाया कि इसमें तो प्रियवरत फौजी शामिल है सिद्धु मुसेवाला सिर्फ एक अमेजिंग सॉंग राइटर और सिंगर ही नहीं बलकि पॉलिटीशन भी थे फेम मिलने के साथ ही उन्होंने 2021 में कॉंग्रेस जोइन कर ली और मंसा डिस्ट्रिक्ट से 2022 में चुनाव भी लड़े लगबग 63,000 वोटों से वो आम आदमी पार्टी के विज़े सिंगला से चुनावों में हारे थे असल में पंजाब में आम आदमी पार्टी से पहले जब कॉंग्रेस की सरकार थी तब सिद्धु मुसेवाला की सिक्यूरिटी पर काफी ध्यान दिया जाता था लेकिन आम आदमी पार्टी की सरकार आते ही उनकी सिक्यूरिटी आर्ट से हटा कर चार गार्ड्स की कर दी पलिटिकल एंगल इस केस को इसलिए भी दिया जाता है यूकि आम आदमी पार्टी ने सिद्धु मुसेवाला पर अटेक से जस्ट एक दो दिन पहले ही 424 VIPs की security कम कर दे थी यानि जिस दिन सिद्दू मुसेवाला पर attack हुआ उस दिन उनके पास घटके दो security guards ही बचे थे और हत्या के समय वो भी उनके साथ नहीं थे सातना होने का कारण ये बताया जाता है कि सिद्दू उस दिन अपनी मौसी से मिलने अपनी bullet proof fortuner में नहीं बलकि personal थार में गए थे थार four seater होती है तो उसमें दो और जनों को ले जाने की जगे नहीं थी वैसे experts का मानना ये है कि उस दिन अगर वो अपनी bullet proof fortuner में security के साथ भी होते तो भी बचपाना मुश्किल था Actually detailed investigation के बाद पुलिस को ये पता चला था कि ये बहुती planned shootout था इतना planned की इन 6 shooters ने अपनी गाडियों में grenade और launchers वगेरा तक रखे हुए थे इन case अगर बंदूप चलने में कोई परिशानी आये तो कुछ yet to be confirmed reports ये बताती हैं कि shooters के पास Russian assault rifle AN-94 भी थी Come on man, AN-94 की बात हो रही है This is a big deal, ये बहुती rare and special war weapon है और इसका भारत में आना मतलब पूरी दाल ही काली है Something big is happening around Punjab-Pakistan border मैं totally expect कर रहा हूँ कि इस वीडियो का comment section दो communities में divide होगा एक तरफ होंगे R.I.P, Legend Never Dies वाले और दूसरी तरफ होंगे ये बोलने वाले कि सिद्धू मुसे वाला एक खालिस्तानी supporter था इसलिए ये तो होना ही था पेवर वाले ये बोलेंगे कि सिद्धू मुसे वाला के गाने लोगों को उनकी cultural roots से जोडते थे और अगेंस्ट वाले ये बोलेंगे कि सिद्धू मुसे वाला अपने गानों में gun culture को promote करता था आप इन दौनम ऐसे चाहे किसी भी category से belong करते हों लेकिन आप मेरी इस बात से पक्का agree करोगे कि this is something really insane ये देखो, आसपास के घरों तक में गोलियां लगी थी दिवारों तक में गोलियां गुसी पड़ी है शूटिंग के टाइम जहां थार खड़ी थी वहाँ ऐसे पेचे गार दिये गए हैं इस पॉट को mark करने के लिए एक साल बाद भी ये scary scenes हमें पंजाब के gun culture के बारे में बात करने पर मजबूर करते हैं पंजाब इंडिया के सिर्फ 2.3% population contain करता है लेकिन टोटल इंडिया के 10% licensed arms पंजाब के पास ही हैं भारत के टोटल 40,00,00,00 लाइसेंस हतियारों में से 4,00,00,00 तो पंजाब के पास ही हैं और जो crimes हो रहे हैं वो obviously non licensed हतियारों से हो रहे हैं सिद्दू मुसे वाला के कुछ fans ये भी मानते हैं कि ये हतिया एक mystery type है शायद सिद्दू को पता था कि वो कब और कैसे मरेगा बहुती खतरना coincidence है कि 295 song उसका most popular है और death beat 29.5 यानि 29 माई को ही हुई सिद्दू American rapper टुपेक शकूर का बहुत बड़ा fan था और जैसे उसकी हत्या हुई सेम तरीके से सिद्दू की भी हत्या हुई कैर हम सब फिलाल ये जानते हैं कि हमने एक really talented singer और songwriter खोया इस proud father और टुटी हुई माने अपना बेटा खोया और एक फ्यांसे ने अपना होने वाला पती खोया और हाँ गैंस्टर्स पंजाबी singers के पीछे क्यों पड़े रहते हैं इस बारे में भी हम future में बात करेंगे सिद्धू मूसेवाला को मारने के बाद लॉरेंस बिश्टोई का सलमान खान को मारने का plan इतना strong कैसे है इस वीडियो में समझो